नमस्कार, the Nagari news की खास पेशकश Digital Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं ललित वर्मा। चलिए रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। प्रदेश में बीते एक सप्ताह से बारिश का दौर जारी है। इस दौरान कहीं तेज तो कहीं भारी बारिश दर्ज की गई है। इसके साथ ही बूंदी में अति भारी बारिश के चलते हालात बिगड़ने लगे हैं। मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश के ऊपर बने तंत्र की वजह से आने वाले दिनों में प्रदेश में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। झालावाड़ जिले के पिड़वाड़ा क्षेत्र में पिछले 3 दिनों से लगातार हुई भारी बारिश के चलते काड़ोदिया गांव के वासियों के लिए आफत की बारिश साबित हुई है। जहां गांव के चारों तरफ पानी भरा हुआ नजर आया तो इस दौरान घर के बाहर खड़ी गाड़ियां, कार, बाइक सहित अन्य वाहन पूरी तरीके से पानी में डूबे हुए नजर आए। पूरा गांव चारों ओर पानी से भर जाने की वजह से टापू के रूप में तब्दील हो चुका है। बस्तियों में पानी घुसने से अब लोगों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ा है। झालावाड़ जिले के गंगधार थाने में एएसपी चिरंजीलाल मीणा की अध्यक्षता में सामाजिक सुरक्षा समिति की बैठक संपन्न हुई, जिसमें गंगधार डीएसपी कालूराम वर्मा, सीआई नंदकिशोर वर्मा मौजूद रहे। बैठक में कस्बे की मुख्य समस्या अंडरपास का मुद्दा छाया रहा। वहीं आगामी दिनों में 26 अगस्त को श्री कृष्ण जन्माष्टमी व मुहर्रम के महादेव शंकर की सवारी एक ही दिन होने से नागरिकों ने पुलिस से सुरक्षा चाक चौबंद करने की गुहार लगाई। झालावाड़ के कालीसिंध थर्मल पावर प्लांट की दूसरी यूनिट में देर रात शाम को तकनीकी खामी आ गई, जिसके चलते दूसरी यूनिट ने विद्युत उत्पादन पूरी तरीके से ठप हो गया। फिलहाल पावर प्लांट की पहली यूनिट से विद्युत उत्पादन किया जा रहा है। मामले में जानकारी देते हुए थर्मल प्रबंधन ने बताया कि देर शाम को पावर प्लांट की दूसरी यूनिट में अचानक तकनीकी खामी आ गई थी, जिसके चलते विद्युत उत्पादन पूरी तरीके से ठप हो गया। पर्यावरण को बचाने के लिए Bjp सरकार की ओर से नया कदम उठाया जा रहा है। हरियाली को बढ़ाने के लिए अब शिक्षा मंत्री आगे आए हैं। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने शिक्षकों को 1 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य दिया है। इसके साथ ही इन पौधों की देखभाल के लिए मनरेगा के कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई जाएगी। इसके साथ ही वाहन चलाने और एसी लगाने वाले लोगों से भी पेड़ लगाने की अपील की गई है। आरक्षण के खिलाफ बांग्लादेश में जो हिंसा शुरू हुई थी वह बढ़ती ही जा रही है। इस बीच अब बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने देश छोड़ दिया है। वहीं बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री आवास में भी दाखिल हुए। भारी विरोध के चलते शेख हसीना ने इस्तीफा देना पड़ा। बात की जाए बांग्लादेश में स्थिति की तो प्रदर्शनकारियों ने कई मुख्य रास्तों पर कब्जा कर लिया है। साथ ही बांग्लादेश में इंटरनेट पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ अपने निवास पर कुलियों से मुलाकात की। अलग अलग प्रदेशों से आए कुलियों ने राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के सामने अपनी समस्याएं रखी। वहीं कुलियों ने अपनी समस्याएं बताते हुए कहा कि रेलवे स्टेशनों पर अब उनके लिए काम नहीं रहा है। कुलियों का कहना है कि स्टेशनों पर प्राइवेट बैटरी कार आने की वजह से उनके लिए बेरोजगारी की समस्या पैदा हो गई है।
राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री हीरालाल नागर ने जयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि राजस्थान में पहली बार पंप स्टोरेज योजना स्थापित होगी और 25,000 स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे। हीरालाल नागर ने पिछली congress सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि congress सरकार के समय प्रदेश में बिजली घर कोयले को तरसते रहे। छत्तीसगढ़ में अपनी सरकार होने के बावजूद आवंटित कोल ब्लॉक के खनन चालू नहीं करवा पाए। झालावाड़ जिले में पहली बार हुई जोरदार बारिश से शहर के बाजारों में दरिया बन निकली। अच्छी बारिश के इंतजार में बैठे लोगों को रविवार को खुश कर दिया। वहीं मध्य प्रदेश में हुई जोरदार बारिश के कारण जिले में सबसे बड़े बांध कालीसिंध के 5 गेटों को खोलकर करीब 20,000 क्यूसेक पानी की निकासी की जा रही है। इधर लगातार पानी की निकासी होने से गागरोन के समीप कालीसिंध तथा आहू नदी की पुलिया पर पानी की चादर चल रही है। रविवार सुबह 7 बजे से 10 बजे तक जोरदार बारिश हुई। इस दौरान सड़कों पर पानी बह निकला। राजस्थान विधानसभा में एक बार फिर से जोरदार हंगामा देखने को मिला। मुकेश भाकर द्वारा आसन की ओर उंगली करने के चलते विधानसभा में जोरदार हंगामा हुआ है। इसके बाद मुकेश भाकर को सदन से निलंबित करने की मांग उठी और विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने मुकेश भाकर को निलंबित कर दिया, जिसके बाद विधानसभा में इतना जोरदार हंगामा बरपा कि विधानसभा को पूरे दिन के लिए स्थगित करना पड़ा। तो ये थी दिन भर की तमाम बड़ी खबरें। कल फिर से आपके साथ रूबरू होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।